नमस्कार, आइए सुनते हैं श्री श्री सारदा देवी की अभय वाणी। माँ कहती है, भय मत करो, मानव जीवन तो कष्टों से भरा पड़ा है और यहाँ भगवान का नाम लेते हुए सब कुछ धैर्यपूर्वक सहना पड़ता है। कोई भी, यहाँ तक मानव रूप में भगवान भी शरीर और मन के कष्टों से नहीं बच सकते। अवतारों, संतों और महापुरुषों को भी कष्ट भोगना पड़ता है, क्योंकि वे सामान्य मानवों की त्रुटियों और भूलों के पाप का भार स्वयं उठा लेते हैं और इस प्रकार वे मानवता के कल्याण के लिए आत्मोत्सर्ग कर देते हैं। कोई भी व्यक्ति हमेशा दुख नहीं भोग सकता। कोई भी व्यक्ति इस जगत में जीवन भर कष्ट में नहीं रहेगा। प्रत्येक कर्म का फल होता है और उसके अनुसार ही व्यक्ति सुख या दुख का भोग करता है। मेरी संतान यदि धूल कीचड़ में अपने को सान ले तो मुझे ही तो उसको साफ करना होगा और गोद में उठाना होगा। लेकिन बेटा, चिंतित न होना, ये जागतिक बंधन क्षणभंगुर होता है। आज तो वे ही जीवन के सब कुछ और अंतिम लक्ष्य प्रतीत होता है, पर कल ही वे समाप्त हो जाता है। तुम्हारा वास्तविक बंधन तो भगवान के साथ है। भगवान से प्रार्थना करो कि वे तुम्हारा हृदय स्फटिक के समान पवित्र कर दे। जब तुम निष्ठा पूर्वक जप और ध्यान करोगे तो तुम देखोगे कि भगवान तुमसे बातें कर रहे हैं। तुम्हारी सारी इच्छाएं पूर्ण हो जाएंगी और तुम परम आनंद का अनुभव करोगे। अगर कोई भगवान की शरण में जाता है तो उसकी नियति का लेखा भी कट जाता है। नियति स्वयं अपने हाथों से ऐसे भक्त के भाग्य के विधान को मिटा देती है। कठिनाइयां तो आएंगी, पर वे सदा नहीं रहेंगी। तुम देखोगे कि वे सब पुल के नीचे से बहकर निकलने वाले पानी के समान विलीन हो जाएंगी। ठाकुर कहते थे, जिन लोगों ने मुझे पुकारा है उनकी मृत्यु के समय उनके पास रहूंगा। उनके अधरों से ही ये शब्द निकले हैं। अपने मन का सारा भार ठाकुर को सौंप दो। तुम उनके सामने अपने कष्टों को बताते हुए रो। तुम देखोगे कि वे तुम्हारी झोली तुम्हारी इच्छित वस्तुओं से भर देंगे।
उस ईश्वर को पुकारो जो सारे ब्रह्मांड में व्याप्त हैं। वह तुम पर अपनी कृपा की वर्षा करेंगे। हमारी प्रार्थना यही रहेगी कि ईश्वर सबके ऊपर अपनी कृपा की वर्षा हमेशा करें। आशा है ये वीडियो आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए devakshar के साथ जुड़े रहिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।